राजनीतिक दलों की जो विचारधारा होती है वो केवल सत्ता प्राप्ति के लिए बाहर से ओढ़ा हुआ आवरण है, जनता को दिखाया जाता है, कोई भी दल हो, एक्स वाई जेड कोई सा भी, जनता को दिखाया जाता है देखो ये हमारी विचारधारा है, लेकिन वास्तविक जो उद्देश्य होता है वो सत्ता प्राप्ति होती है। Bangladesh की अगर हम बात करें, Bangladesh के संदर्भ में, तो आज Bangladesh उसी रास्ते पर चल रहा है जिस रास्ते पर Maldives चल रहा था। Maldives में इलेक्शन हुए और इलेक्शन के बाद Maldives का नया राष्ट्रपति बना मुइज्जू। ये वैसे एक फोटो लग रही है Bangladesh के लोगों की उस समय की है जब पाकिस्तान के द्वारा उनको प्रताड़ित किया जाता था। पाकिस्तान ने एक ऑपरेशन चलाया था, ऑपरेशन सर्च लाइट, मार्च 1971 में, और ऑपरेशन सर्च लाइट चलाकर 3 से और 30 लाख के बीच में बांग्लादेशियों को काट दिया गया था। इसके अलावा 2 लाख से लेकर 4 लाख के बीच में इतनी महिलाओं का पाकिस्तान की सेना के द्वारा रेप कर दिया गया था। 1 करोड़ से ज्यादा बांग्लादेशी ऐसे थे जो भागकर Bangladesh को छोड़कर भारत में आ गए थे शरणार्थी के तौर पर। लेकिन लगता है बांग्लादेशी, सारे बांग्लादेशी नहीं, कुछ जो राजनीति से, वही शुरुआत में मैंने बात करी थी कि कोई भी विचारधारा जो है वो छद्म आवरण है केवल सत्ता प्राप्ति के लिए, जनता को दिखाने के लिए। तो वहां का जो दल है बीएनएस, Bangladesh नेशनल पार्टी, वो बहुत लंबे समय से छटपटा रहा है कि Bangladesh की जो प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना, ये चौथी बार लगातार वहां की प्रधानमंत्री बनी है। 2008 में बनी थी, 2014 में बनी, 2018 में बनी और अभी रिसेंटली इलेक्शन हुए थे जनवरी 2024 में। तो मतलब जनवरी 2024 में बनी, मेजोरिटी में है, 5 साल की टर्नओवर है, तो 2029 तक तो ये रहने वाली है। अब जो विपक्षी पार्टी है Bangladesh नेशनल पार्टी, कि किस प्रकार से विरोध किया जाए, किस प्रकार से Bangladesh में एक लहर पैदा की जाए, सबसे अच्छा टारगेट लगा कि भारतीयों की बुराई करो, क्योंकि आजकल पूरी दुनिया भी इसी रास्ते पर चल रही है। भले अमेरिका की बात कर लो या Maldives की बात कर लो या Bangladesh की बात कर लो, पाकिस्तान तो खैर शुरू से है ही। तो पूरी दुनिया जिस रास्ते पर चल रही है कि भारत को टारगेट करो, क्यों? क्योंकि भारत बेचारा गरीब बापड़ा नहीं है भाई। ऐसा होता है ना कि अगर आपके पड़ोस में मान लो कोई अगर गरीब व्यक्ति रहता है, कमजोर व्यक्ति रहता है, तो उसकी हर गलती माफ, कोई गलती भी कर दी तो अरे कोई बात नहीं, बेचारा गरीब बापड़ा आदमी है। अगर आप कहीं रोड पे जा रहे हो और एक कार वाले और साइकिल वाले के बीच में टक्कर हो गई और भले ही गलती साइकिल वाले की हो, लेकिन फिर भी क्या होता है, नहीं इस कार वाले की गलती है, ये तो बेचारा गरीब बापड़ा आदमी है। तो एक गरीब बापड़ा शब्द जुड़ जाता है ना, तो वहां किसी की बुराई नहीं की जाती है। लेकिन वही साइकिल वाला मान लीजिए अब अगली बार कार में आए, या वही साइकिल वाला शक्तिशाली हो जाए, आपका पड़ोसी शक्तिशाली हो जाए, तो अब वो गरीब बापड़ा नहीं है। उसमें अगर कोई कमी नहीं भी है तो उसमें जानबूझकर कमियां निकाली जाएंगी। तो इसीलिए भारत का जो अंतरराष्ट्रीय स्तर पर जो कद बढ़ रहा है, इसीलिए भारत एक आसान टारगेट है कि भारत की बुराई करो, इंटरनेशनल मीडिया में हाईलाइट हो जाओ, सोशल मीडिया में ट्रेंडिंग में आ जाओ। तो वहां की ये जो प्रधानमंत्री लगातार चौथी बार बनी 2024 में, अब 2029 तक रहने वाली है, तो विपक्षी दल को लगा कि अब क्या करना चाहिए, तो एक काम करते हैं, उसी प्रकार का हैशटैग चलाते हैं जिस प्रकार से Maldives ने चलाया था। Maldives में इलेक्शन हुए थे, इधर आओ Maldives पर, ये Maldives का देखो मैंने राष्ट्रपति लिया है, अरे कौन सा है इनमें Maldives का राष्ट्रपति? मैंने कितनी बार बोला है तुमको ये दोनों फोटो एक साथ मत लगाया करो, समझ में नहीं आता। मुइजू कौन सा है इसमें? मुइजू ये वाला है क्या? ये ये अच्छा ये ये मुइजू ये है भाई, मेरे मेरे पहचान में नहीं आया था। तो मुइजू जो है, जब ये वहां पर प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हुए Maldives में, Maldives तो पता ही है, ये Maldives आजकल बहुत boycott, ये क्या boycott करेगा, हमने इसका boycott कर रखा है। यहाँ इस जगह ये Maldives है, जबरदस्त तरीके से इंडियंस के द्वारा इसका boycott किया जा रहा है। तो ये जो है, नहीं ये ये वाला, ये मुइजू, वहां के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में चाइना ने पैसा लगाया कि साहब इस व्यक्ति को जिताना है, और जो व्यक्ति भारत का समर्थक है, ये वाला, ये वाला व्यक्ति इब्राहिम मोहम्मद सोली, इसको हराना है। तो इसने क्या एक ट्रेंड चलाया कि एक काम करते हैं, सबसे अच्छा तरीका यह है कि भारत का विरोध करते हैं, और वहां पर हैशटैग चलाए गए, ट्रेंडिंग में लाया गया कि भारत का विरोध, ये इस प्रकार से ये कुछ ट्रेंड लेकर आए गए। वहां पर हैशटैग जो चलाया गया था, ये देखो इस तरीके से, ये तो एक अलग चीज है। ये देखो यहां पर जैसे Bangladesh में चल रहे हैं Maldives की तरह, तो वहां पर india आउट, इस तरह के हैशटैग चलाए गए थे, boycott india या boycott Indian products. तो जैसा हैशटैग Maldives ने चलाया उसका फायदा वहां के प्रेसिडेंट को मिला, चाइना ने दबा के पैसा लगाया, वो जीत गया। अब तो देखो पानी भी पहले भारत से पानी लिया करता था, मतलब कमाल की बात है कि आप कितना ही उपकार कर लो, जैसे इन बांग्लादेशियों पर उपकार किया था 1971 में पाकिस्तान ने ऑपरेशन चलाया सर्च लाइट, और लाखों की संख्या में इनको काटा, लाखों की संख्या में महिलाओं का रेप किया गया, करोड़ की संख्या में, लगभग एक करोड़ शरणार्थी ये भारत में शरणार्थी बनकर आ गए। उसके बावजूद ये जल्दी भूल जाते हैं। हालांकि Bangladesh की जो प्रधानमंत्री है शेख हसीना, इन्होंने इस boycott वाला जो खेल चल रहा है इसमें भारत की साड़ी की एंट्री करवा दी और ये कहा कि भैया ये जो तुम विपक्षी दल जो विरोध कर रहे हो ना, boycott India, boycott Indian products, सबसे पहले एक काम करो, ये जांच कर लो अपने घर में जाके कि तुम्हारी जो पत्नियां है ना वो भारत में जा जाके वहां की साड़ियां खरीद खरीद के लाती हैं, और अभी भी तुम घर में जाओगे तो भारत की साड़ी ही पहने हुए मिलेंगी। तो अगर सही मायने में तुमको भारत का विरोध करना है तो सबसे पहले उन साड़ियों को फूको, उन साड़ियों को जलाओ, वरना ऊपरी तौर पर केवल लोगों को मूर्ख बनाना बंद कर दो कि इंडियन प्रोडक्ट्स का boycott कर देंगे। दरअसल ये boycott करना इतना आसान नहीं होगा, अगर ये कर भी देंगे तो उसका नुकसान निश्चित रूप से भारत को तो होगा ही होगा, क्योंकि भारत का जो एक्सपोर्ट है वो Bangladesh हमको जो एक्सपोर्ट करता है उसकी तुलना में हमारा एक्सपोर्ट ज्यादा है। लेकिन जैसे पाकिस्तान कर रहा था ना कि हम भारत से सामान नहीं खरीदेंगे नहीं खरीदेंगे, अरे वो भारत का ही सामान खरीद रहा है, लेकिन सीधे भारत से खरीदने की बजाय दूसरे देशों में हम जो एक्सपोर्ट करते हैं वहां से भारत का सामान परचेज करता है। तो ये तो मूर्खता है उसकी कि सीधे भारत से अगर लेता तो सस्ता पड़ता, चाहिए उसको भारत का ही सामान, लेकिन दूसरे देशों के थ्रू ले रहा है तो सौ रुपए की चीज के तीन सौ रुपए दे रहा है, लेकिन नहीं हम भारत के सामान का boycott कर रहे हैं, तो जल्दी इनकी हालत हो जाएगी। लेकिन ऐसा होने वाला नहीं है, क्योंकि इनके पास में मेजोरिटी, और मेजोरिटी होने का मतलब यह है कि वहां की बहुत सारी जो जनता है वो भारत के विरोध में नहीं है, भारत के फेवर में है। जबकि जो विपक्षी दल है वो इस प्रकार से माहौल तैयार कर रहा है ताकि Maldives में जो वहां का प्रेसिडेंट जीता उसी प्रकार से हमारा भी यहां पर कुछ भला हो जाए। खैर, मैं बात कर रहा था इनकी गजनी वाली यादाश्त की। ये देखो, ये पाकिस्तान का जो जनरल कमांडर है वहां की सेना का, उस समय जो पूर्वी पाकिस्तान होता था, भाई ये तो हमको पता है, जब भारत के टुकड़े हुए भारत को तोड़ा गया तो एक तो ये बनाया था पश्चिमी पाकिस्तान, एक ये वाला जो हिस्सा है जिसको आज हम Bangladesh बोलते हैं, इसको बनाया गया था पूर्वी पाकिस्तान। और यहां पर राष्ट्रवाद की भावना थी, ये लोग ये चाहते थे कि नहीं साहब, जो पाकिस्तान, इस पूर्वी पाकिस्तान का जो कल्चर है, जो रीति रिवाज है, वहां की चीजें हम पर थोपी जा रही हैं, तो हम उनकी चीजों को क्यों एक्सेप्ट करें, हमारा एक अलग से राष्ट्र होना चाहिए। उस चीजों को दबाने के लिए पाकिस्तान ने यहां पर कई तरह का इन पर प्रताड़ना की। जैसे आज हम देखते हैं कि ये जो बलूचिस्तान वाला क्षेत्र है, संसाधन वहां के हैं, लोग वहां के हैं, और बलूचिस्तान के लोगों को ही वहां के संसाधनों का उपयोग नहीं करने दिया जाता। यहाँ के सारे संसाधनों का दोहन कर रहा है ये पाकिस्तान, और बलूचिस्तान वाले बेचारे देखते रहते हैं, अरे भैया थोड़ा हमारे ऊपर भी खर्च कर दे, नहीं कुछ नहीं। ऐसा ही इनका शोषण होता था, रेप होते थे, इनको मारा जाता था। भारत की तरफ देखा, भारत की सेना गई और भारत की सेना ने 30 दिसंबर 1971 को ऑफिशियली रूप से इस युद्ध की शुरुआत कर दी। 13 दिन तक युद्ध हुआ और 13 दिन के बाद की ये पिक्चर है, ये देखो 16 दिसंबर की। ये पाकिस्तान का जनरल है नियाजी, ये साइन कर रहा है हमारे जो लेफ्टिनेंट जनरल हैं J S Arora, lieutenant general J S Arora के सामने साइन क्या कर रहा है कि ये जो तिरानवे हजार मैं बोझ लेके आया हूं हमारे सामने, भाई बोझ ही है, पाकिस्तान के तिरानवे हजार सैनिकों ने सरेंडर कर दिया था भारतीय सेना के सामने। तो ये यही लिख रहा है इसमें कि तिरानवे हजार जो वजन लेके आया हूं मैं साथ में, ये सारे आपके सामने सरेंडर करते हैं। तिरानवे हजार सैनिकों को सरेंडर करा, करा दिया था कब, 16 दिसंबर को, इसीलिए हम विजय दिवस के रूप में मनाते हैं। मतलब कहने का अर्थ सीधा सा यह है कि आज कहीं पर भी भारत की थोड़ी सी बुराई आप कर दो, आप ट्रेंडिंग में आ जाओगे। अभी अमेरिका का रिसेंटली आप इंसिडेंट देख लो, अमेरिका में यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में एक जगह आती है बाल्टीमोर, और बाल्टीमोर में एक ब्रिज से जाकर एक जहाज टकरा गया। ये देखो, ये बाल्टीमोर, ये पिछले सेशन में मैंने ये बात बताई थी, ये वाला, ये देखो फ्रांसिस स्कॉट ब्रिज, इससे जाकर टकराया। इसको जो चला रहा था इस जहाज को, ये वहां की एक कॉमिक्स है, वेब कॉमिक्स, फॉक्सफोर्ड कॉमिक्स, और ये तस्वीर भारतीयों की दिखाई है कि साहब कीचड़ में पैर फंसे हुए हैं, लुंगी लपेट रखी है पहनने के लिए, इनके पास में कपड़े नहीं है, इस प्रकार से लोग रहते हैं, चेहरे के इस प्रकार से एक्सप्रेशन, मतलब दीन दरिद्र बिल्कुल इस तरीके से दिखाया है जिस तरीके से आज भारत की स्थिति कतई नहीं है, लेकिन भारतीयों का मजाक उड़ाना है। जबकि ये जो इंसिडेंट हुआ था, ये जो घटना हुई थी, इस जहाज को अमेरिका का ही व्यक्ति चला रहा था और भारतीयों की सूझबूझ से अमेरिकी बहुत बड़ा हादसा होने से बच गया। जो बाइडन ने खुद इसकी प्रशंसा की थी और यह कहा था कि भारतीयों की वजह से बहुत बड़ी घटना होने से बच गई। ये देखो, Baltimore bridge collapse, US president Joe Biden praise Indian origin crew for timely made a call. मतलब इन्होंने टाइम से इंफॉर्म कर दिया था कि साहब ये जहाज जो है टकराने वाला है, तो इसीलिए पहले ट्रैफिक रोक दिया गया था, बहुत सारे लोगों को उस ब्रिज पर आने से रोक दिया गया था, वरना अगर इस प्रकार से इंफॉर्म नहीं किया जाता तो वहां पर बहुत बड़ा हादसा हो सकता था। तो वहां के जो प्रेसिडेंट है वो तो तारीफ कर रहे हैं इंडियन क्रू क्रू मेंबर्स की, और लेकिन जो मैगजीन्स हैं, समाचार पत्र हैं, उनको तो ट्रेंड में आना है ना, बुराई किसकी की जाए? आपने कभी देखा नाइजीरिया की बुराई करते हैं वो? नहीं। युगांडा की बुराई करते हैं वो? नहीं। मतलब ऐसे देशों की बुराई नहीं की जाएगी। क्यों? बेचारे गरीब बापड़े हैं, गरीब बापड़े की कौन बुराई करता है? बुराई उसकी की जाती है जिसका कद बढ़ रहा है, जिसकी सत्ता बढ़ रही है, जिसकी शक्ति बढ़ रही है। खैर, इस वीडियो में इतना। Thank you, जय हिंद।